Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को वन्य जीवन संरक्षण अर्थात Conservation of Wildlife के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो देखिए। चलिए शुरू करते हैं। वन जैव विविधता के विशिष्ट स्थल हैं, अर्थात जो फॉरेस्ट होते हैं वो बायोडाइवर्सिटी के हॉट स्पॉट्स होते हैं। हॉट स्पॉट के बारे में अगला वीडियो में बना दूंगा, जिसमें हॉट स्पॉट कौन-कौन से हैं उनके बारे में आपको बताएंगे। तो जो वन हैं ये जैव विविधता के विशिष्ट स्थल हैं। जैव विविधता का एक आधार उस क्षेत्र में पाई जाने वाली विभिन्न स्पेसीज की संख्या होती है। यानी जो बायोडाइवर्सिटी है उसका बेस क्या है, उस क्षेत्र में कौन-कौन से, यानी जितने प्रकार की स्पेसीज पाई जाती हैं, जितने प्रकार की जातियां पाई जाती हैं जीवों की, उनकी संख्या होती है। तो जीवों के विभिन्न स्वरूप होते हैं। जो जीव होते हैं उनके विभिन्न स्वरूप, विभिन्न स्वरूप का मतलब कई तरीके के पाए जाते हैं, जैसे जीवाणु, कवक, फर्न, पुष्पी पादप होते हैं जिनमें फूल होते हैं, सूत्र कृमि होते हैं, धागे जैसे जो कृमि पाए जाते हैं, कीट है, पक्षी है, सरीसृप है आदि, ये विभिन्न स्वरूप होते हैं जीवों के। ये भी महत्वपूर्ण है उसके लिए। तो वंशागत जैव विविधता को संरक्षित करने का प्रयास प्राकृतिक संरक्षण के मुख्य उद्देश्यों में से एक है। यहीं पर आपको बता दें कि हमारे देश में वन्य जीवन को नष्ट होने से बचाने के लिए अनेक कानून बनाए गए हैं। तो इसी परिप्रेक्ष्य में कौन-कौन से कानून हैं आपको हम बता देते हैं। तो पहला है, भारतीय संविधान में वन्य जीवों के शिकार पर प्रतिबंध लगाया गया है। यानी जो वन के जीव हैं उनका शिकार ना किया जाए, इस पर भारतीय संविधान में प्रतिबंध लगाया गया है। फिर दूसरा है, अनाधिकृत रूप से वनों को काटने पर रोक लगा दी गई है। जो बिना मतलब से कोई अधिकार नहीं है उस आधार पर वनों को काटते हैं तो उस पर भी रोक लगा दी गई है। फिर तीसरा है, सन 1972 के अधिनियम के अनुसार शेर, बाघ, गैंडे तथा हाथी का शिकार करना एक दंडनीय अपराध है। यानी 1972 में एक अधिनियम लाया गया कि जो शेर, बाघ और गैंडे या हाथी का शिकार करेंगे उनको दंड दिया जाएगा, तो ये दंडनीय अपराध के अंतर्गत आते हैं। फिर अगला है, शेर, चीते, हिरन, सर्प आदि की खाल एवं उससे बने साज सामान आदि पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। हम सभी लोग जानते हैं कि शेर, चीते, हिरन, सर्प आदि जो ये जीव हैं, आदि जो जंतु हैं, इनकी खाल एवं उनसे बने साज सामान आदि पर प्रतिबंध लगाया गया है। तो इनकी खाल भी लोग बेचते थे। जो शेर है, चीता है, हिरन, इनकी खाल बेचकर पैसे कमाते थे, या खाल से बहुत सारे सामान बनाए जाते थे सजाने वाले। तो इन सभी चीज़ों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है ताकि कोई खाल नहीं खरीदेगा या उससे बने साज सामान नहीं खरीदेगा। तो लोग क्या करेंगे, जब सामान ही नहीं बिक रहा है तो इनको मारेंगे नहीं और उनकी खाल निकालेंगे नहीं। तो ये हो गया। फिर अगला है, सारे देश में 1 अक्टूबर से 8 अक्टूबर तक वन्य जीव सप्ताह मनाया जाता है। तो बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा जाता है कि वन्य जीव सप्ताह कब से कब तक मनाया जाता है। तो वन्य जीव सप्ताह 1 अक्टूबर से 8 अक्टूबर तक मनाया जाता है। तो इसमें इस वन्य जीव सप्ताह के अंतर्गत तो वन्य जीवों को संरक्षित करने के लिए बहुत से लोगों को बताया जाता है कि इसको कैसे संरक्षित किया जाए, उनके उपाय क्या हैं, इनके लाभ क्या हैं, तो इन सारी चीज़ें इसके अंतर्गत बताई जाती हैं। फिर अगला है वनों तथा वृक्षों को उगाने का कार्यक्रम राष्ट्रीय स्तर पर चलाया जा रहा है। वनों को उगाया जाए, वृक्षों को लगाया जाए, ये भी इसी के अंतर्गत आता था वन्य जीव सप्ताह के अंतर्गत। तो लोग पेड़ों को लगाते हैं, तो इसमें छठे पॉइंट में बताया गया कि वनों तथा वृक्षों को उगाने का कार्यक्रम राष्ट्रीय स्तर यानी पूरे राष्ट्र में वनों को और वृक्षों को लगाया जाए। फिर अगला है लाल आंकड़े की पुस्तक में सूचीबद्ध करने के लिए भारतीय जंतु सर्वेक्षण विभाग द्वारा संकटग्रस्त जातियों का अध्ययन किया जा रहा है। लाल आंकड़े की पुस्तक, लाल आंकड़ों की पुस्तक दुर्लभ तथा विलुप्त जातियों के बारे में एक जानकारी देती है। लाल आंकड़ों की पुस्तक,
लाल आंकड़े की पुस्तक को अंग्रेजी में रेड डाटा बुक कहा जाता है। Red data book.
अब चूँकि लाल आंकड़ों की पुस्तक में जो संकटग्रस्त जातियां हैं, जो विलुप्त हो रही जातियां हैं, जो दुर्लभ जातियां हैं, इनके बारे में बताया गया है, तो लोग उसका अध्ययन करते हैं और जानते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी जातियां हैं जो दुर्लभ हैं, जो विलुप्त हो रही हैं, तो उनको बचाने का प्रयास किया जाता है। फिर अगला है प्रदूषण से संबंधित कानून भी बन रहे हैं। जो पॉल्यूशन है इससे जुड़े हुए भी कानून बन रहे हैं, नियम बन रहे हैं। इन कानूनों के से प्राकृतिक संपदा का संरक्षण करने में अत्यधिक सहायता मिलेगी। ये जो प्रदूषण से संबंधित कानून बन रहे हैं, इनसे प्राकृतिक संपदा का संरक्षण करने में, उनको बचाने में अत्यधिक हेल्प मिलेगी। फिर अगला है वन्य जंतुओं के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय उद्यानों एवं जीव शरण स्थलों का निर्माण किया गया है। वन्य जीव जो हैं, वन के जंतु हैं, उनके संरक्षण के लिए, उनको बचाने के लिए राष्ट्रीय उद्यान हैं और जीव शरण स्थल हैं, इनका निर्माण किया गया है। मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है राष्ट्रीय उद्यान और जीव शरण स्थल पर, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर भी अगर आप जानना चाहते हैं तो मैं आगे वीडियो बना दूंगा। तो आप लोग समझने लगे हैं कि वनों में रहने वाले जो जीव जंतु हैं, इनकी रक्षा करना भी आवश्यक है, हम सभी लोग जानते हैं। और इनकी रक्षा न करने पर अनेक जातियों के विलुप्त हो जाने की संभावना है। अगर आप रक्षा नहीं करेंगे तो जो कम बचे हैं, जो दुर्लभ हैं, वो विलुप्त हो जाएंगे। और अपने देश में प्राकृतिक संपदा का संरक्षण के अनेक प्रयास हो रहे हैं। जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था चमोली वाला कि चिपको आंदोलन जो उत्तराखंड में है, ऐसे ही श्यामपुर प्रखंड जो ऋषिकेश देहरादून की महिलाओं का लकड़ी काटने का संकल्प था, तो ये जो जन जागृत एवं जन सहयोग के उदाहरण दो मैंने बताए हैं, इनके द्वारा वन्य जीव संरक्षण किए जाते हैं। फिर चलिए अब जानते हैं कि वन्य जीवन के संरक्षण का महत्व क्या है, अर्थात importance of conservation of wild life क्या है। तो पहला है वन्य जंतुओं के विनाश से इको तंत्र का प्राकृतिक संतुलन बिगड़ जाता है। जब वन्य जंतुओं का विनाश होता है, वो खत्म होते हैं, समाप्त हो जाते हैं, तो जो इकोसिस्टम है, इसका जो प्राकृतिक संतुलन है, जो प्राकृतिक बैलेंस है, नेचुरल बैलेंस है, वो बिगड़ जाता है।
तथा उत्पादक, उपभोक्ता आदि में उचित संतुलन नहीं रह पाता है और जो प्रोड्यूसर हैं, जो कंज्यूमर हैं, उसमें उचित बैलेंस नहीं रह पाता है, जो पर्यावरण के लिए हानिकारक होता है। अगर उचित बैलेंस नहीं रहेगा तो पर्यावरण के लिए हानिकारक होगा, क्योंकि ये एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। फिर अगला है, वन्य जंतुओं पर अनेक प्रकार के अनुसंधान होते हैं। विभिन्न प्रकार की औषधियों, नए नए प्रतिरक्षी टीकों के प्रभाव का अध्ययन सबसे पहले जंतुओं पर करते हैं, उसके बाद ही मानव के लिए उपयोग किया जाता है। मतलब ये हुआ कि जो वन के जंतु हैं, इन पर अनेक प्रकार के प्रयोग किए जाते हैं, इन पर अनेक प्रकार की खोजें की जाती हैं, अनुसंधान होते हैं। कैसे? तो विभिन्न प्रकार की औषधियों, नए नए प्रतिरक्षी टीके जो खोजे जाते हैं तो पहले इन वन के जंतुओं पर ही खोजे जाते हैं, इन पर ही उसका प्रयोग किया जाता है और प्रयोग करने के बाद जब वो सफल होते हैं
तभी उसे मानव पर प्रयोग किया जाता है।
फिर अगला है, वन्य जीवन का प्राकृतिक सौंदर्य मनमोहक होता है। कोयल की मीठी आवाज़, मोर का प्राकृतिक रूप से नाच सभी का मन मोह लेता है। विदेशी पर्यटक तथा हमारे देशवासी प्रकृति का आनंद लेने के लिए वन्य जीवों को देखने जाते हैं, इसीलिए इनका एस्थेटिक महत्व होता है। बता दें कि इसका अर्थ ये हुआ कि वन्य जीवन का प्राकृतिक सौंदर्य मनमोहक है, मतलब जो वन का जीवन है, जिसमें जो पेड़ पौधे हैं, उसमें जो जीव जंतु पाए जाते हैं, उसको देखने से मन मोह जाता है, देखने में अच्छा लगता है। कोयल की मीठी आवाज़ आपको बहुत प्यारी लगती है, सुनने को अच्छा लगता है, मन करता है कि सुना जाए। मोर का प्राकृतिक रूप से नाच आप देखना कितना पसंद करते हैं। यदि मोर नाच रहा है जंगल में तो देखने से कितना अच्छा लगता है, मन को मोह लेता है। ऐसे ही सभी के मन को मोहता है वो। और विदेशी पर्यटक दूर दूर से लोग आते हैं देखने के लिए उसको, तथा हमारे देशवासी और जो हमारे देश के लोग भी हैं वो भी जाते हैं देखने के लिए, प्रकृति का आनंद लेने के लिए, वन्य जीवों को देखने के लिए वहाँ पहुँचते हैं। इसीलिए इन सब का अधिक महत्व है। फिर अगला है, वन्य जीव तथा मानव की प्रगति का सीधा संबंध है। यानी मानव की जो प्रगति हो रही है, मानव जो आगे बढ़ रहा है, ये वन्य जीव और दोनों का संबंध आपस में है। मत्स्यी पशुपालन तथा कृषि क्षेत्र से मानव द्वारा नियोजित प्रजनन कार्यक्रम में वन्य जीव जीन बैंक का कार्य करते हैं। जो वन्य जीव हैं, चाहे वो फिशरी हो, पशुपालन हो, चाहे वो कृषि क्षेत्र से मानव द्वारा नियोजित प्रजनन कार्यक्रम हो, तो इन सब में जीन बैंक का कार्य करते हैं। प्रजनक पशुओं की उन्नत किस्मों के विकास के लिए वन्य जंतुओं में लाभदायक लक्षणों की खोज करते हैं। कुल मिलाकर इसका अर्थ हुआ कि वन्य जीवों की सहायता से अनेक जीवों की अच्छी अच्छी वैरायटीज़, अच्छी अच्छी किस्में खोजी जाती हैं। उनमें ऐसे लक्षण विकसित किए जाते हैं जो लाभदायक होते हैं, लाभ प्रदान करते हैं, बेनिफिट प्रदान करते हैं और अनेक नई नई किस्में भी खोजी जाती हैं, नई नई किस्में भी बनाई जाती हैं। तो ये सारे पॉइंट आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे कि वन्य जीवों का संरक्षण कितना अधिक महत्वपूर्ण है, कितना अधिक इम्पॉर्टेंट है। तो हम सभी लोग वन्य जीवों का संरक्षण करें। तो इस प्रकार से हम सभी लोगों को प्रतिज्ञा लेनी चाहिए कि हम सभी लोग वन्य जीवन का संरक्षण करेंगे, Conservation of Wildlife के बारे में जानेंगे, उसको सुरक्षित करेंगे, संरक्षित करेंगे। तो आशा है आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन भी, उसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। बता दें कि सब्सक्राइब करने का कोई भी पैसा नहीं करता है, इसका एक भी पैसा नहीं पड़ता है, ये बिल्कुल फ्री होता है। इसलिए सभी लोग सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर लें क्योंकि ये बिल्कुल में फ्री है।